मांजी तेरी कष्टी के तलबगार भहुते कि मांजी तेरी कष्टी के तलबगार भहुते इस पार कुछ मगर उस पार भहुते जिस शहर में खोलिये तुने शीशे की दुकान उस शहर में पत्थर के खरीदार भहुते आपकी तैयारी इतनी खामोशी से होने चाहिए कि जब आप मन्जिल पर पहुँचें तो उसका टंग का पुरी दुनिया में सुनाई दे आखों में चीत के सपने हैं अब तो ऐसा लगता है कि हर पल अपने है शुरुआत करने के लिए महान बनने की ज़रूरत नहीं है लेकिन महान बनने के लिए शुरुआत करना ज़रूरी है और जब शुरुआत करोगे तो रहा में मुश्किल होगी हजार तुम दो कदम पढ़ाओ तो सही हो जाएगा हर सपना साकार तुम चलो तो सही अरे मुश्किल है पर इतना भी नहीं कि तू करना सके दूर है मन्जिल लेकिन इतनी भी नहीं कि तू पाना सके एक दिन तुम्हारा भी नाम होगा तुम्हारा भी सतकार होगा तुम कुछ लिखो तो सही, तुम कुछ आगे पढ़ो तो सही सपनों के सागर में कब तक गोते लगाते रहोगे तुम एक सही रात चुनो तो सही, तुम उपो तो सही, तुम कुछ करो तो सही अरे कुछ ना भी मिला तुम कुछ सीख जाओगे जिंदगी का अनुभव अपने साथ ले जाओगे गीरते पड़ते समल जाओगे फिर एक बार तुम जीत जाओगे तुम जीत जाओगे तु भूल मत कि तु जलता हुआ रे जिस्तान है तेरे अंदर कुछ करने की ठान है अरे रुक मत जो कि तुझे बनना महान है तू राही नहीं रहावीर है मुश्किलों से लडने वाला महावीर है मेहनत को अपनी किस्मत बना तू और इसी के सहारे आगे पढ़ चल तू आगे पढ़ चल तू जो जग को जोती पाटे एसा तू प्रकाश बन मुश्किलों से लड़ने के लिए द्वारी काका नाथ बन जो कभी न रुके वह गंगा फुत्र भिश्म बन चुनौती को स्विकार करने वाला छत्री अवीर बन पातों की कटार से शत्रु लहु लुहान कर मन्जिल को रोकने वाले असूरों का तु संखार कर और अपनी सफलता पाने ही तुम अज सफलता से सीख ले और ब्रैतन बार बार कर क्योंकि सुरज बन कर चमकना है अगर तो चांद बन के रात को जागना है अपने मन्जिल के काटों को तोड़ कर लक्ष की और भागना है तेरे पास है, सपना अगर बढ़ा है तो संगर्ज भी बढ़ा होगा और जीतेगा वही जो मेदान में खड़ा होगा, और याद रखना कोई भी लक्ष इंसान के सहास से पढ़ा नहीं, जीता वही है जो डरा नहीं, सूरज की तरह चमकना है तुझे, तकदीर को अपनी बतलन है तुझे, लकीरों पर विश्वास मत कर, क्योंकि लकीरों से भी आगे जाना है तुझे, मिलेगी रहा में कई सारी मुश्किले, इनको तोड़ कर आगे बढ़ना है तुझे, माबाप का सिर जुकने मत देना, देखना, एक दिन तुझे वह सब बिलेगा, जो चाहा है तु और अन्त में सिर्फ इतना ही कहना चाहूंगा, कि जिन्दगी में इतना संगर्श तो करी ही लेना, कि जब कोई तुम्हारी कहानी सुने, तो उसके रोंग टे खड़े हो जाए, और अकड़ तोह देना उन नंजिलों की, जिनको अपनी उठ्चाईयों पर कुरूरे, और झाल